पश्चिम उत्तर प्रदेश के बड़े नेता और सहारनपुर के पूर्व विधायक imran masood के दोबारा कांग्रेस में जाने की चर्चाएं तेज हो गई हैं। वह बसपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए थे। वहीं अब उनके दोबारा कांग्रेस में जाने के कयास लगाए जा रहे हैं। खुद imran masood का कहना है कि कई दलों से बातचीत चल रही है। हालांकि उन्होंने यह स्पष्ट नहीं किया कि वह किस राजनीतिक दल में शामिल होंगे। वहीं सियासी गलियारों में चर्चा है कि imran masood 7 अक्टूबर को कांग्रेस में शामिल होंगे, लेकिन इमरान ने अब इस बात की पुष्टि नहीं की है। बता दें कि imran masood ने हाल ही में मुजफ्फरनगर में एक कार्यक्रम के दौरान कहा था कि अब मुसलमानों को एकजुट होकर कांग्रेस का समर्थन करना चाहिए। मुसलमानों के लिए कांग्रेस ही एकमात्र विकल्प है। तभी से उनके कांग्रेस में शामिल होने के कयास लगाए जा रहे थे। वहीं मुजफ्फरनगर में कांग्रेस नेता अब्बास अली खां के आवास पर imran masood ने कहा कि वर्तमान समय में दो विचारधाराएं रह गई हैं। एक विकल्प कांग्रेस के साथ है और दूसरा विकल्प भारतीय जनता पार्टी के साथ है। उन्होंने आगे कहा कि मुसलमान, दलित और ब्राह्मण कांग्रेस के परंपरागत मतदाता रहे। यदि मुसलमान कांग्रेस में वापस लौट आए तो ब्राह्मण, दलित और अन्य पिछड़ा वर्ग भी कांग्रेस में लौट आएगा। अब देश में बदलाव का दौर है और 2024 के चुनाव में बदलाव होना तय है। हालांकि imran masood अभी तक कांग्रेस के किसी बड़े नेता से नहीं मिले हैं और अभी तक पार्टी में दोबारा शामिल नहीं हुए, लेकिन उन्होंने कांग्रेस में शामिल होने के संकेत जरूर दिए हैं।